हाय फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको एक फ्लॉक्ड एयर बेड का रिव्यू देने वाले हैं, जो कि हमने मंगाया है ऑनलाइन। और इसकी जो पैकिंग है वो खोलते हैं सबसे पहले। इसको हवा वाला गद्दा भी बोल सकते हो आप, कहने को तो। तो इसमें इस तरीके का ही दिखेगा और काफ़ी अच्छा है ये, मतलब इसमें हवा भरनी पड़ती है। आपके पास पंप हो तो पंप से भर लीजिए। वैसे इसके साथ एक पंप मिलता है जिससे हम हवा वगैरह भरते हैं, लेकिन हमारे हस्बैंड ने मुंह से ही हवा भरी इसमें। <laughs> वैसे हमने पंप का भी इसमें यूज़ किया था, बट उन्होंने मुंह से ही हवा भर दी और काफ़ी अच्छी भरी थी। वो मुंह से भरते हुए मैंने नहीं दिखाया, बट मैंने पंप से भरते हुए दिखाया था इसमें, लेकिन इजीली वो भर जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। और और ये जो बैग होते हैं ये कुछ इस तरीके जैसे कि कहीं आप कहीं बाहर जा रहे हो, मतलब ट्रेन वगैरह में भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे किसी बुज़ुर्ग के लिए या पिकनिक पे जा रहे हो कहीं, तो वहाँ पे इजीली बहुत अच्छे से काम आते हैं। और पैकिंग इतनी तगड़ी थी ना इसकी, पूरा ग्लू लगा हुआ था, बहुत मुश्किल से मैंने निकाला उसको। फिर इसके अंदर एक और पैकिंग थी, तो ये देखिए ये वाला अब ये कैरी बैग में बंद है। चलिए तो इसको निकालते हैं और देखते हैं। इसका प्राइस भी मैं आपको बताऊंगी लास्ट में कितना प्राइस है, और आप इसको मंगवा सकते हो। और ये बहुत ही हल्का होता है। लास्ट में मेरे छोटे वाले बेटे ने इसको उठा के भी दिखाया है कि इसको उठा के कोई भी बच्चा कहीं भी ले जा सकता है। ये भारी नहीं होता, बहुत हल्का होता है। आप मंगवा सकते हो अगर मम्मी पापा आए हुए हैं घर पे। वैसे तो हमारे ऑलरेडी दो बेड हैं और एक गद्दा भी है, लेकिन फिर भी हमने बच्चों के लिए इसको मंगवाया। और ये नई नई चीज़ें हैं, ट्राई करनी चाहिए। वैसे हमने आपने हमने इस पर अपना टीवी वगैरह पे इसका ऐड देखा था और दिखने में ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। मतलब ये बाहर से तो कुछ ऐसा जैसे होता है ना अपना आ, हम उसमें बारिश में जैकेट वगैरह यूज़ करते हैं, उस तरीके का इसका जो कपड़ा है वो है। और इसमें ये देखिए होल दिख रहा है आपको, यहाँ से हम इसमें हवा भरेंगे। ये देखिए इसमें पूरा मतलब ऐसे उंगली डालेंगे तो एकदम पार है ये। तो यहीं से आप पंप से हवा भर सकते हो और इसके साथ जो हवा भरने वाला पंप आता है वो भी आता है, लेकिन इसके साथ नहीं आया वो। ये अलग अलग क्वालिटी में आते हैं और इसमें आप मुंह से भी हवा भर सकते हो। मुझे तो विश्वास ही नहीं हुआ था जब इन्होंने बोला था कि मुंह से भर दूंगा मैं हवा, बट मैंने कहा ऐसे कैसे हो सकता है। लेकिन जैसे ही इन्होंने स्टार्ट किया भरना <laughs> वो, वो ऊपर आने लगा, फूलने लगा वो। लेकिन उसमें लगभग हमारे दो तीन मिनट गए होंगे, इन्होंने फटाफट से भर दी उसमें हवा। तो अभी शुरू में हमने पंप यूज़ किया था, बट उससे इतना भर नहीं रहा था, उससे थोड़ा थोड़ा दिख तो रहा होगा आपको फूल रहा है, लेकिन इनको ये समझ में नहीं आया। तो फिर इन्होंने अपना उसी का कहते हैं ना मुंह का यूज़ किया और इसमें हवा भरी।
और हमने इसको दो तीन दिन क्वारंटाइन किया था, आइसोलेशन में रखा था, ऐसा नहीं कि एकदम मतलब इसको हमने मुँह लगाया और फिर अच्छे से मतलब ऐसे जो पतला दुपट्टा होता है ना वो लगा के तब हमने इसमें हवा भरी थी, ऐसे नहीं डायरेक्ट नहीं भरी थी। ये तो देख सकते हैं आप, भरने के बाद में कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो अब तो आप देख ही सकती हैं बहुत ही हल्का है ये। ये देखिए मेरा बेटा उठा के भी दिखाएगा आपको इसको। और ये मतलब ऐसा भी नहीं ज़्यादा जगह घेरता है, छोटी सी जगह में आता आ जाता है और बच्चों के लिए बहुत अच्छा है ये। और इस पर कोई भी आप ऐसा हल्का कपड़ा बिछा के सो सकते हैं। ये वाला जो कपड़ा है यहाँ से सोएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और ये इसका उल्टा वाला हिस्सा है। और जब भी अगर मुंह से हवा भर रहे हो, पंप नहीं है तो कोई पतला दुपट्टा लेके तभी भरें, मतलब मुंह के अंदर, ताकि जो इसका केमिकल है वो हमारे मुंह के अंदर ना जाए। तो देखिए बहुत ही मेरे छोटे वाले बेटे ने इसको उठा लिया है <laughs> क्योंकि इतना हल्का है ये, बहुत हल्का है। आप भी मंगाइएगा ज़रूर, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी अगर किसी को चाहिए तो। और वैसे बैठने में भी बहुत ही कंफर्टेबल था, ऐसा नहीं है कि मतलब बैठने में कोई दिक्कत है एकदम। और इसको देखिए हवा निकाल के हम कहीं भी बाहर ले जा सकते हैं, हवा इजीली इसकी निकल जाती है, आप देख ही सकती हैं। और सोने में तो खैर है ही अच्छा और हल्का भी है, मतलब किसी रूम से किसी रूम में हम आराम से ले जा सकते हैं। अगर हमको इसका यूज़ नहीं करना तो हवा निकाल के हम इसको रख सकते हैं। और ये हमें 2000 के आसपास पड़ा है। ये देखिए वैसे 2400 का पड़ता है, लेकिन इस पर कभी-कभी ऑफ भी चलता है, तो हमें ये 2000 का पड़ा है। देखिए होल है जो ये, यहीं से हवा निकाल के हम इसको फिर से फोल्ड कर सकते हैं, लेकिन फोल्डिंग इसकी अच्छे से होनी चाहिए। मान लीजिए कोई गेस्ट नहीं आ रहा है तो यूज़ में नहीं आ रहा है तो रख दीजिए। अच्छी लगे वीडियो तो ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद आप सभी का।